Hello Everyone, इस वीडियो में मैं class3 की maths worksheet number 127 करवाने जा रही हूँ, जिसकी डेट है 7 december 2021। और इस वर्कशीट का रिलेटेड लर्निंग आउटकम है explains the meaning of division facts by equal grouping और शेयरिंग। ठीक है, फर्स्ट टॉपिक है इस वर्कशीट का चित्र पहेली। इसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप इन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो चार गलतियां हम लोग ढूंढते हैं यहाँ पर। पहली गलती देखिए, पहली गलती ये है कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर कुछ बना हुआ है। दूसरी गलती हम लोगों को क्या दिख रही है, यहाँ पर इस तरीके से लाइन बनाई गई है, लेकिन देखो यहाँ पर लाइन नहीं है। और थर्ड मिस्टेक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक डॉट टाइप का बना हुआ है, लेकिन देखो यहाँ पर नहीं बना हुआ। ओके, सो ये हमारी तीन मिस्टेक हो गई। अब चौथी मिस्टेक और है कि यहाँ इसके आई थिंक पैर है या कुछ है, लेकिन देखो यहाँ पर नहीं है। ठीक है, एक और मिस्टेक भी है कि यहाँ पर इस तरीके से नहीं, गोला नहीं बना हुआ, लेकिन देखो यहाँ पर बना हुआ है। तो इस तरीके से फाइव मिस्टेक है टोटल, बट आपसे फोर ही बोल रखी है, तो आप फोर पर सर्कल कर दीजिएगा। फिर है कक्षा पुस्तकालय यानी क्लास लाइब्रेरी, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। प्यारे बच्चों, क्या आपने कक्षा पुस्तकालय यानी क्लास लाइब्रेरी से किताबें पढ़ना अच्छा लगता है ना? तो आपको भी अच्छा लगता ही होगा जब आप अपनी क्लास की लाइब्रेरी में जाते होंगे और वहाँ से नई नई किताबें और अच्छी अच्छी किताबें पढ़ते होंगे। हर बार की तरह इस बार भी स्कूलों में बहुत सारी किताबें आई हैं। अध्यापक और अध्यापिकाएं, सॉरी अध्यापक या अध्यापिका को नई किताबों को सभी कक्षा पुस्तक पुस्तकालयों यानी क्लास लाइब्रेरीज में वितरित करना है। नीचे तालिका में किताबों और कक्षाओं की संख्या दी गई है। क्या आप इन किताबों को हर कक्षा में बराबर बांटने में अध्यापक और अध्यापिकाओं की मदद करेंगे? तो देखिए क्या करना है, यहाँ पर इतनी सारी किताबें हैं। पहली जो है हिंदी की कहानियों की किताब है और इन इस किताब की संख्या है पचास। पचास किताबें ऐसी आई हैं और कक्षा की संख्या है पाँच। तो अगर हमें इसे बांटना होता है ना, जैसे पांच कक्षाएं हैं उनमें पचास पुस्तकें आपको बराबर बराबर बांटनी है, तो आप कैसे बांटेंगे? हमने पिछली वर्कशीट में पढ़ा था, हम गुणा सॉरी सॉरी भाग कर देते हैं, विभाजित कर देते हैं, उनको भाग दे देते हैं। तो पचास और भाग का क्या साइन होता है, इस तरीके से दो गोले और बीच में इस तरीके से लाइन, ये भाग का साइन होता है, हम डिवाइड कर देते हैं। अब पचास में अगर हम पाँच का भाग देते हैं तो क्या उत्तर आएगा? अब देखो इसमें हम क्या करते हैं, पाँच के पहाड़े में पचास कब आता है, पाँच फाइव टेन ज़ा फिफ्टी होता है तो दस इसका उत्तर आ जाएगा। यानी अगर पाँच कक्षाएं हैं उनमें पचास पुस्तकें बांटनी है तो हर कक्षा को दस दस बराबर पुस्तकें मिल जाएंगी। इसी तरीके से अंग्रेजी की पुस्तकें आई हैं, सिक्सटी फाइव कक्षाएं ही कक्षाएं हैं पाँच, तो देखो सिक्सटी फाइव में अगर हम पाँच का भाग दे दें तो इसे अब हम कैसे कर सकते हैं, इसका आंसर हमारा तेरह आ जाएगा। कैसे, क्योंकि देखो यहाँ पाँच इस तरीके से लिखते हैं ना, और यहाँ क्या था सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव इस तरीके से जब हम भाग करते हैं, मैंने क्या किया सिक्सटी फाइव और ये भाग कर दिया इस तरीके से, तो इसका मतलब होता है ये, ठीक है। अब इसमें देखो पाँच के पहाड़े में सिक्सटी फाइव, आपको तो फाइव टेन तक ही आते होंगे, शायद आपको आगे भी आते हों, लेकिन देखिए अब यहाँ पहली डिजिट सिक्स है तो पाँच के पहाड़े में जो है सिक्स के आसपास कोई नंबर आता है, क्योंकि सिक्स तो आता नहीं है पाँच के पहाड़े में, लेकिन पाँच एकम पाँच, सिक्स से छोटा नंबर ज़रूर आता है, तो छोटा नंबर ही हम यूज़ करते हैं, बड़ा नंबर यूज़ नहीं करते। तो छः से छोटा नंबर, एकदम छोटा नंबर पाँच है, क्योंकि पाँच दूनी दस हो जाते हैं, दस छः से बड़े हो जाएंगे तो हम पाँच एकम पाँच ही करेंगे। अब इनको घटा दो, छः में से अगर पाँच निकलेगा तो एक बचेगा। अब ये जो दूसरा पाँच है ना यहाँ पर, इसको इस तरीके से एरो लगाकर नीचे उतार देते हैं। अब हमारा बन गया पंद्रह। अब पाँच के टेबल में पंद्रह कब आता है, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच दिया पंद्रह, इस तरीके से। और फिर इसको घटाएंगे तो हमारा ज़ीरो उत्तर आ जाएगा। जब तक ज़ीरो उत्तर ना आ जाए हम करते रहेंगे। और देखो अब आगे कोई नंबर भी नहीं है इस तरीके से एरो डाल के उतारने के लिए, तो हमारा जो यहाँ पर आता है ये हमारा आंसर हो जाता है। तो तेरह आया इधर, यानी जो थर्टीन है वो हमारा आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से थर्टी सिक्स में अगर हम थ्री का डिवाइड करेंगे, क्योंकि देखिए हिंदी व्याकरण की थर्टी सिक्स किताबें और तीन कक्षाओं में बांटनी है, तो चलिए अब हम क्या करते हैं, तीन और थर्टी सिक्स का इस तरीके से भाग देते हैं। थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाय तीन, तो इसको करो, पहली संख्या यहाँ पर तीन है, तो देखो तीन के पहाड़े में तो तीन आता ही है, तो अगर ये पर्टिकुलर ये आता हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम इससे छोटा यूज़ करते हैं, तो ये ही आता है तीन एकम तीन, ठीक है। अब इनको घटाएंगे ज़ीरो हो गया। अब यहाँ छः को उतार देंगे तो छः है ना, ज़ीरो की कोई मान ही नहीं होता, तो मान लो छः यहाँ पर है, ज़ीरो का कोई मान नहीं है, ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं है, तो छः आता है तीन के पहाड़े में, छः आता है, देखो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, देखो यहाँ टू मैंने लिख दिया, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब इसको घटाइए, छः में से छः घटे तो ज़ीरो आ गया, आगे कोई नंबर नहीं है एरो डाल के उतारने के लिए, तो बारह जो है हमारा उत्तर आ जाएगा, बारह। इसी तरीके से अंग्रेजी व्याकरण की ट्वेंटी सेवन सत्ताईस किताबें आई हैं, तीन कक्षाओं में बांटनी है, तो सत्ताईस डिवाइडेड बाई तीन। अब इसको आप ऐसे निकाल सकते हैं, तीन के पहाड़े में सत्ताईस कब आता है तो थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन हो जाता है तो नौ इसका उत्तर आ जाएगा। शब्दकोश की, अंग्रेजी से हिंदी शब्दकोश की बारह किताबें आई हैं, दो कक्षाओं में बांटनी है तो बारह भाग दो। अब दो के टेबल में बारह कब आता है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, तो छः इसका उत्तर आ जाएगा। अब चित्र पहेली की चालीस किताबें आई हैं जो कि चार कक्षाओं में बांटनी है। चालीस में हम चार का जो है डिवाइड करेंगे तो चार के पहाड़े में चालीस कब आता है, फोर टेन ज़ा फोर्टी, तो दस इसका उत्तर आ जाएगा। इस तरीके से आज की वर्कशीट को आप पूरा करेंगे। G.K Quiz खेलने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी। Animated वीडियो अपनी बनाना चाहते हैं आप लोग तो उस चीज़ के लिए भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you.